Welcome to our channel Astro with Manoj. आज हम आपको बताएँगे कि शुक्र ग्रह कुंभ लगन में जब चतुर्थ भाव में स्थित हो तथा शुक्र ग्रह की युति विभिन्न ग्रहों के साथ चतुर्थ भाव में जातक को क्या फल प्रदान करेगी। शुक्र ग्रह को जातक की कुंडली में, पुरुष की कुंडली में स्त्री का उससे विचार करते हैं। शुक्र ग्रह से हम luxury, vehicles, jewellery, marriages, profession regarding film industry, music, status, perfume, tasty food, wealth देखते हैं। शुक्र को कुंडली में एक शुभ ग्रह की संज्ञा मिली हुई है। कुंभ लगन की कुंडली में शनि ग्रह जो कि लगन का और द्वादश भाव का स्वामी है, शुक्र ग्रह से वो मित्रता का भाव रखता है। कुंभ लगन की कुंडली में शुक्र जो कि चतुर्थ और नवम भाव का स्वामी है। शुक्र ग्रह कुंडली में जब जब चतुर्थ भाव में ही स्थित हो तो वे स्वक्षेत्री होगा। कुंडली में शुक्र केंद्र और त्रिकोण दोनों का स्वामी है। शुक्र ग्रह की वृषभ राशि चतुर्थ भाव में तथा तुला राशि नवम भाव में होगी, इसलिए कुंभ लगन में शुक्र ग्रह सर्वाधिक योग कारक ग्रह है। कुंभ लगन की कुंडली में शुक्र ग्रह जब चतुर्थ भाव में स्थित हो तो चतुर्थ भाव से हमें माता, सुख स्थान, वाहन, education, knowledge, auspicious function, business, fame, comfort, property, selling and buying, real estate and gains from them, travelling, success देखते हैं। शुक्र ग्रह जिसे हम लोग भोग विलास का कारक ग्रह भी मानते हैं, नवम भाव में शुक्र की तुला राशि है और नवम भाव से हमें भाग्य, religion, belief, charity, meditation, places of worship, wisdom, divine worship, teaching, dharma, father, long journey, sea and air travel, higher education, पूर्व पुण्य, प्रोगनी, स्पिरिचुअल प्रैक्टिस और उससे फॉरेन ट्रैवल देखते हैं। शुक्र ग्रह जब भी कुंभ लगन में चतुर्थ भाव में होगा तो वे दोनों चतुर्थ और नवम भाव दोनों का फल देगा। शुक्र ग्रह कुंभ लगन की कुंडली में जब चतुर्थ भाव में स्थित हो तो जातक के लिए पंच महापुरुष राजयोग का निर्माण करेगा, मालवीय योग का निर्माण करेगा। ऐसा जातक ऐश्वर्यशाली होगा।
ऐसे जातक के पास सुख सुविधा के सभी साधन उपलब्ध होंगे। ऐसे जातक को स्त्री सुख, संतान का सुख, माता तथा पिता का सुख, उसे मित्रों का सुख, धन, यश, प्रतिष्ठा, भूमि, वाहन सभी का वो सुख भोगेगा। ऐसे जातक का वैवाहिक जीवन भी सुखी होगा। जातक की उम्र लंबी होगी। अगर शुक्र पर किसी क्रूर ग्रह की दृष्टि ना हो तथा नवमांश कुंडली में भी शुक्र ग्रह की स्थिति मजबूत हो तो जातक के पास सुख सुविधा के सभी साधन उपलब्ध होंगे। शुक्र ग्रह की दृष्टि सप्तम दृष्टि दशम भाव पर होगी। दशम भाव से हमें जातक के रोजगार का पता चलता है। शुक्र की दृष्टि से जातक उत्तम व्यवसाय करेगा। ऐसे जातक की भूमि, संपत्ति और वाहन उत्तम प्रकार के होंगे। ऐसा जातक राजनीति में भी एक सफल व्यक्ति होगा। शुक्र ग्रह की महादशा तथा अंतर्दशा में जातक को लाभ की ही प्राप्ति होगी। अब हम आपको बताते हैं कि शुक्र ग्रह की युति विभिन्न ग्रहों के साथ जातक को क्या फल प्रदान करेगी। शुक्र ग्रह की युति जब चतुर्थ भाव में सूर्य ग्रह के साथ बन जाए, सूर्य जो कि सप्तम भाव का स्वामी है, जातक को पत्नी सुख उत्तम मिलेगा। जातक की पत्नी धनवान और भाग्यशाली होगी। कुंभ लगन की कुंडली में शुक्र ग्रह की युति जब चंद्र ग्रह से चतुर्थ भाव में बन जाए तो चंद्र जो कि चतुर्थ भाव का कारक ग्रह है, जातक को अपनी माता का सुख मिलेगा। जातक के पास भूमि, वाहन उत्तम प्रकार के होंगे। जातक एक खुशहाल जीवन व्यतीत करेगा। शुक्र ग्रह की युति कुंभ लगन में जब मंगल के साथ चतुर्थ भाव में बन जाए तो ऐसे जातक के पास भूमि, भवन अधिक मात्रा में होंगे, क्योंकि मंगल को कुंडली में भूमि पुत्र के तौर पर जानते हैं। कुंभ लगन में शुक्र ग्रह की युति जब बुध ग्रह के साथ चतुर्थ भाव में बन जाए, बुध जो कि पंचम और अष्टम भाव का स्वामी है, कुंभ लगन के लिए एक शुभ ग्रह है। जातक उच्च विद्या प्राप्त करेगा, जातक को संतान सुख की प्राप्ति होगी। शुक्र ग्रह की युति जब कुंभ लगन में बृहस्पति के साथ चतुर्थ भाव में बन जाए तो जातक को अपने माता और पिता का सुख और उनकी संपत्ति का लाभ भी मिलेगा।
शुक्र ग्रह की युति जब कुंभ लगन में लगन के स्वामी शनि ग्रह के साथ चतुर्थ भाव में बन जाए तो ऐसा जातक ऐश्वर्यवान होगा। जातक के पास बड़ा बंगला और लग्जरी गाड़ी होगी। शुक्र ग्रह की युति जब राहु या केतु के साथ चतुर्थ भाव में बन जाए तो ऐसे जातक के माता की सेहत में गिरावट रहेगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो please share, like and subscribe our channel. Thank you for watching.